हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? त्योहारों पर मीठा और नमकीन तो हम सभी बनाते हैं, लेकिन आज हम मठरियाँ बनाने की कुछ ऐसी ट्रिक आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि बहुत ही जल्दी और कम समय में बनकर तैयार होगी। फ्रेंड्स, रेसिपी रूम में आपका स्वागत करते हैं। चलिए बिना देर किए बनाना शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से करना और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स फैमिली में भी आप शेयर करना। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो को आप फुल वॉच कीजिए और इसकी बिल्कुल भी ना कीजिए। प्लीज़ हमारी मेहनत के लिए साथ में लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम दो कटोरी के करीब मैदा ले लेंगे। आप चाहे तो इसको आटे से भी बना सकती हैं। नाप के हम दो कटोरी मैदा ले लिए हैं और आधा कप से थोड़ा ज़्यादा सूजी ले लिए। ये सूजी फ्रेंड्स डालना ज़रूरी है, इससे भी जो है ना टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और तीन से चार चम्मच के करीब हम तेल डाल दिए हैं, चाहे तो आप घी भी डाल सकती हैं, हम तेल डाल दिए हैं खाने वाला। दो चम्मच कसूरी मेथी डाल दिए हैं और एक चम्मच के करीब हम अजवाइन डाल दिए हैं। अजवाइन को भी क्रश करके डाले हैं और कसूरी मेथी को भी क्रश करके डाले हैं और आधा चम्मच से भी कम नमक डाल दिए हैं इसमें। और अच्छे से इसको हम हाथ से मिलाए हैं। पहले खूब हाथ से मलना है इसको, दोनों हाथ से ना जितना भी हम अच्छे से मलेंगे उतना अच्छा ये खस्ता बनेगा ये। तो इसीलिए अच्छे से मल के और ऐसे ही आटा को फिर पानी मिला के हम गूंद लिए। देखिए ऐसे ही आपको आटे को गूंदना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं गूंदना है और ज़्यादा ढीला भी नहीं गूंदना है, नहीं तो फिर ये मठरियाँ जो है ना ये अच्छी नहीं बनेगी। ऐसे ही आपको तैयार कर लेनी है और कुछ देर के लिए ढक के इसको आधा घंटा के लिए हम छोड़ दिए हैं। हमारा ये अब रेडी हो गया, अच्छे से फूल गया है। और इसको हम चाहे तो आप बेल के भी काट सकती हैं, वो बहुत पुराना हो गया है फ्रेंड्स, तो वो बहुत पहले मतलब यूज करते थे, वैसे ही बना के खाते थे, लेकिन इस बार हम कुछ नया ट्रिक अपनाते हैं। इसको ऐसे ही सारे पहले हम कैंची से काट के रख लेंगे, ये बहुत जल्दी बन के तैयार होगी। ऐसे ऐसे ही आप एक बार फ्रेंड्स ज़रूर बनाना, देखने में जो सुंदर लगेगा लगेगा और खाने में भी बहुत टेस्टी क्रंची एकदम कुरकुरे जैसा बन के तैयार होगा, एकदम खस्ता बनेगा ये। तो ऐसे ही आपको कटिंग करके फैला देना। थाली में चाहे तो फ्रेंड्स आप थोड़ा तेल भी डाल सकती हैं कि ताकि चिपके नहीं ये। इधर हमारा कढ़ाई भी गर्म हो गया है, इसमें हम दोनों तरफ से अच्छे से फैला देंगे। हाथ को जो है ना मीडियम टू लो फ्लेम अभी रखना है, नहीं तो फिर ये छींटे पड़ेंगे इसके।
ऐसे ही इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको हम मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें फ्राई करना है। ज़्यादा तेज़ गैस पे हम पकाएँगे तो अंदर से ये कच्चे रह जाएगा। फ्रेंड्स, इस होली आप इसे ज़रूर ट्राई करना। ये कुछ देखने में भी नए तरह का लगेगा और खाने में भी ये बहुत टेस्टी बनके तैयार होगी। ऐसे ही मीडियम टू लो फ्लेम पे एक एक करके हम ऐसे ही सेक लेंगे इसको। देखिए हमारा ये अच्छे से रेडी हो गया है। इसको हम एक बर्तन में ऐसे ही निकाल लेंगे। धीरे धीरे करके हम ऐसे ही निकाल लेंगे। ऐसे ही करके हमें सारे बैच तैयार कर लेनी है। तो फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे ही हमें इसे पकानी है। गैस को हम कर देंगे कम। फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से ये मठरियाँ बन के तैयार होगी। आप इसे चाहे तो चकला पे बेल के भी ना चक्कू से काट सकती हैं। जब आप काटेंगे अपने शेप में काट लीजिए आप, जैसे भी बड़ा रखना हो या छोटा रखना हो, ऐसे ही आप तैयार कर लीजिए। इस होली आप इसे फ्रेंड्स ज़रूर बनाना। यदि आपने बना लिया ना इसे तो बार बार ऐसे ही बनाकर खाना पसंद करेंगी। बहुत ही कुरकुरे और क्रिस्पी एकदम खस्ता बनके तैयार हो जाएँगे। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी आज की कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। प्लीज़ आप लोग का सपोर्ट चाहिए। Thank you for watching. फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।